दोस्तों, आज की इस video में हम लोग अपने voter card में mobile number link करना सीखेंगे। जिस तरह से हम अपने आधार कार्ड को मोबाइल में ही ऑनलाइन डाउनलोड करते हैं, सेम उसी तरीके से आप अपने voter card को भी डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आपके voter card के साथ आपका mobile number link होना चाहिए। तो चलिए video को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन करेंगे और वहाँ पर वोटर हेल्पलाइन लिखकर सर्च कर देंगे। ठीक है, ये एप्लीकेशन मात्र बीस एमबी की है। इस एप्लीकेशन का लोगो कुछ इस तरह का दिखाई देगा। चलिए इसे हम यहाँ से इंस्टॉल कर लेते हैं। वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन हमारे मोबाइल के अंदर इंस्टॉल हो चुका है। अब हम इसे यहाँ से ओपन करेंगे। यहाँ पे हमें अपना mobile number डालना है और नीचे में पासवर्ड। लेकिन यदि आपने अभी तक इस एप्लीकेशन में अपना अकाउंट नहीं बनाया है तो सबसे पहले आपको इसमें अकाउंट बनाना पड़ेगा। इसके लिए यहाँ लिखा है न्यू यूजर, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे हमें डालना है अपना mobile number. Mobile number डालकर सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो हमारे इस mobile number पे एक ओटीपी जाएगा। देखिए ओटीपी सेंड हो चुका है। यहाँ पे हमें अपना फर्स्ट नाम डालना है, यहाँ पे लास्ट नाम और यहाँ पे एक पासवर्ड बनाना है। और पासवर्ड में अल्फ़ाबेट, नंबर तथा स्पेशल कैरेक्टर तीनों का यूज करेंगे। और अल्फ़ाबेट में पहला लेटर कैपिटल होना चाहिए। और हमारे इस mobile number पे एक ओटीपी गया होगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डाल देना है। ठीक है, ये सब डालकर जब हम सबमिट पे क्लिक करेंगे तो हमारा अकाउंट सक्सेसफुली बन जाएगा। हालांकि हमने पहले से अकाउंट बना रखा है। अब चलिए बैक करते हैं। Mobile number और पासवर्ड डालकर सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो हमारे mobile number पे एक ओटीपी गया होगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डाल देना है। नीचे लिखा है लॉगिन नाउ, इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए हम यहाँ पर वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन में सक्सेसफुली लॉगिन हो चुके हैं। वैसे तो इसके डैशबोर्ड पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, लेकिन हमें यहाँ पे अपने voter card के साथ mobile number link करना है। यहाँ पहले नंबर पे दिया है वोटर रजिस्ट्रेशन, इसमें क्लिक करना है। उसके बाद पेज को हम थोड़ा सा इस तरीके से ऊपर खिसकाएंगे तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आएगा फॉर्म एट, इसको सेलेक्ट करेंगे। थोड़ा सा पेज को ऊपर खिसकाएंगे, यहाँ नीचे लिखा है लेट स्टार्टेड, इस पर क्लिक करेंगे। यदि आपके पास voter id number है तो इसी को सेलेक्ट करने देना है। यदि आपके पास voter id number नहीं है तो इस दूसरे वाले को सेलेक्ट करना है। हालांकि मेरे पास voter id number है इसलिए मैं इस पहले वाले को ही सेलेक्ट करने देता हूँ और नीचे से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब हमें यहाँ पर डालना है voter id number. उसके बाद यहाँ नीचे लिखा है सेलेक्ट स्टेट, इस पर क्लिक करके यहाँ से हम अपने स्टेट को सेलेक्ट कर लेंगे। मैं करता हूँ उत्तर प्रदेश। आप जिस भी स्टेट से है उसे आप सेलेक्ट कर लीजिए। नीचे लिखा है फेच डिटेल्स, इस पर क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पर लिखा गया we have found this record for your enter voter ID, please click on the proceed button. चलिए नीचे से प्रोसीड बटन पे क्लिक करेंगे। हमने जो यहाँ पर voter card नंबर दिया है उसका पूरा डिटेल यहाँ पे आ चुका है। नीचे से आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपका कुछ डिटेल पहले से ही भरा हुआ है, लेकिन कुछ डिटेल आपको भरना है। जैसे कि यहाँ पे हमें डालना है अपना आधार नंबर, नीचे डालना है mobile number, थोड़ा सा पेज को ऊपर खिसकाएंगे, यहाँ पे एक डालेंगे हम ईमेल आईडी। उसके बाद यहाँ नीचे से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ दे रहा है I submit application for choose any one. हमें यहाँ पे अपने voter card के साथ Mobile number link करना है, इसलिए हम इस दूसरे वाले को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, जिनमें से हमें सेलेक्ट करना है इसे। नीचे से दूसरे नंबर दिया है Mobile number, इसे हम यहाँ से इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जिस Mobile number को आप अपने voter card के साथ लिंक करना चाहते हैं उस Mobile number को आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो उस Mobile number पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ खाली बॉक्स में डाल देना है। ओटीपी डालकर वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो देखिए ओटीपी वेरीफाई हो चुका है। अब हम नीचे से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ गया है डिक्लेरेशन। यदि हम पेज को ऊपर खिसकाते हैं, ये है आज का डेट, यहाँ दिया है नाम, नीचे डालना है प्लेस नेम। तो आप यहाँ पे अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ नीचे से डन पे क्लिक करेंगे। यहाँ दिया है फॉर्म एट रिव्यू, तो आप एक बार अच्छे से फॉर्म को चेक कर लीजिए इस तरीके से। उसके बाद सबसे नीचे दिया है कंफर्म, इस पर क्लिक करेंगे। बस हमें इतना ही करना है और आप देख सकते हैं हमारा फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। इसका हम एक बार स्क्रीनशॉट ले लेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो रेफरेंस आईडी नंबर दिया है उसका हमें बाद में ज़रूरत पड़ेगा, और ज़रूरत कहाँ पड़ेगा मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए ओके पे क्लिक करते हैं। तो वापस से हम वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन के डैशबोर्ड पे पहुँच जाएंगे। अब फिर से हमें वोटर रजिस्ट्रेशन में क्लिक करना है, ठीक है, क्योंकि हमें एक बार इसका स्टेटस चेक करना है। वहाँ पर जो रेफरेंस आईडी नंबर मिला था उसे यहाँ पर डालकर उसका स्टेटस हम चेक करेंगे कि हमारा Mobile number हमारे voter card के साथ लिंक हुआ है कि नहीं। यहाँ पर हमने रेफरेंस आईडी नंबर डाल दिया है, नीचे लिखा है सेलेक्ट स्टेट, इसमें क्लिक करेंगे। यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे अपने स्टेट को। मैं यहाँ करता हूँ उत्तर प्रदेश, आपका जो भी स्टेट है उसे यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ नीचे दिया है ट्रैक स्टेटस, इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए हमारे एप्लीकेशन का स्टेटस यहाँ पे शो हो गया है। फॉर्म हमने सबमिट किया था बीस चार दो हज़ार चौबीस को। कुछ दिन पहले तक ये होता था कि फॉर्म सबमिट होने के बाद बीएलओ अपॉइंटमेंट होता था, उसके बाद फील्ड वेरिफिकेशन होता था और लास्ट में फॉर्म एक्सेप्टेड होता था। लेकिन अभी ऐसा नहीं है, फॉर्म सबमिट होने के तुरंत बाद ही हमारा फॉर्म एक्सेप्टेड हो चुका है और हमारे voter card के साथ हमारा Mobile number सक्सेसफुली लिंक हो चुका है। ये तो हो गया voter card के साथ Mobile number link करने का video. इसके अगले video में आप लोगों को बताऊंगा कि voter card को अपने मोबाइल के अंदर कैसे डाउनलोड करते हैं। चाहे आपके पास पुराना voter card हो या फिर आपने नया voter card बनाया हो, दोनों ही तरह के voter card को आप बिल्कुल आसानी से अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद है ये video आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर ये video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और ज्ञान वाली video में। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।